हाई मैं डोक्र नगेंदर थालोर, सीकर में कार्डियोलोजिस्ट हूँ और आज का जो टोपी का अपना, वो अपन बात करेंगे जो येंग जनरेशन है येंग पोकुलेशन है, उसमें हाट अटेक के क्या कारण हो सकते हैं और क्यों हाट अटेक उनमें बढ़ रहे हैं हाट अटेक के कारण जाने से पहले, अपन दो तीन वर्ड हैं उनके बारे में थोड़ा जाना चाहेंगे जिन में एक है हाट अटेक, दूसरा है कारडियक अरेस्ट और तीसरा है सदन कार्डियक डेथ तो ये तीनु वर्ड सुनने में सिमिलर से लगते हैं लेकिन इनमें क्या डिप्रेंस है, वो अपन थोड़ा डिसकस करना चाहेंगे तो सबसे पहले बात करें हाट अटेक क्या है तो हाट अटेक का जैसे अपने पिछले वीडियो में भी पढ़ा है कि जब हाट को जो बलड वेसल्स हाट को सप्लाई करती है यदि उन वेसल्स में अचानक बलोग आ जाता है या पून का थक्का जम जाता है जिसके कारण बलड सप्लाई रुख जाती हाट की तो अपने को पेन, चेस्ट पेन, घबराट, स्वेटिंग सब हाट अटेक के सिम्टम चलू हो जाते है तो उस कंडिशन को अपन हाट अटेक बोलते है अब दूसरा यह है कि कारणियक अरेस्ट का मतलब क्या होता है जब हाट अटेक ही जो सिवेर हो, मोती उसको अपन कारणियक अरेस्ट बोलते है जिसमें होता क्या है? कि अपना हाट पंपिंग करना बंद कर देता हाट कॉंट्रेक्शन नहीं करेगा, हाट पंप नहीं करेगा तो अपने सरीर में ब्लड नहीं जाएगा, ब्रेन को ब्लड नहीं जाएगा, ऑक्सिजन नहीं जाएगा तो अपन बेहोस हो जाएंगे, अनकोंचेवस हो जाएंगे और अपना जो पल्स है BPA वो कुछ अपना फिलनी होगा अपने को वो सब बंद हो जाएगा तो इस condition को अपन cardiac arrest बोलते हैं लेकिन जो cardiac arrest है वो reversible है यदि अपन उसको पटापट उसका treatment करेंगे जैसे अपन बोले CPR हो गए रहा जो भी अपन करेंगे तो वो revert हो जाता है वो survive हो जाता पेशेंट तो उसको अपन cardiac arrest बोलते हैं तो तीसरा है sudden cardiac death क्या है इसके बारे में तोड़ा समझ लेता है तो sudden cardiac death is a natural death, sudden in onset and sudden loss of consciousness by some changes in the cardiovascular system यानि अपने heart के अंदर ऐसे कुछ changes होते है एक गंटे के अंदर अंदर जिसके कारण अपने एकदम से conscious loss हो जाता है और अपना heart activity करना बंद कर जाता है और patient collapse हो जाता है वो expire हो जाता है और यह जो irreusible रहता है क्योंकि इसमें patient वापी स्रीवाईव नहीं होता है तो यह तिनों जो term है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा idea अपने को मिल गया है अब अपन next बात करते हैं कि जो heart attack हो रहे हैं उनके क्या क्या कारण हो सकते है तो कुछ conventional risk factor हैं जिनके बारे में अपन सबी जानते हैं जैसे की uncontrolled sugar, uncontrolled BP है, high cholesterol है, patient बहुत मोटा है या physical inactivity है वो कोई exercise अगरे नहीं करते हैं या फिर वो बहुत ज़्यदा oxygen smoking करते हैं, secret कीते हैं या उनके family ST है, घर में किसी को पहले heart attack हो आया हो तो ये सब conventional risk factor हैं जिनके बारे में अपन सबी जानते हैं, तो इनके बारे में अपन discuss नहीं करेंगे अपन आज ऐसे risk factor के बारे में discuss करेंगे, जो कि येंग population में visually रहते हैं और जिनको अपन पता नहीं रहता अपने को कि ऐसे भी हो सकता है तो अब अपन कुछ ऐसे risk factor के बारे में discuss करते हैं, जो कि येंग population में ज़्यादा पाय जाते हैं तो इन में सबसे पहले अपन बात करें है stress stress एक बहुत common कारण है येंग population में तो stress किसी भी type की हो सकती है जैसे अपने job से related है, अपनी health से related है, अपनी family से related है या फिर अपने कोई meeting है, उसके अपने को tension या अपने job की security की tension, भई शेक्योर नहीं है अपनी job तो उसकी भी tension हो सकती है और अपना कोई, जिसको अपन बहुत ज़्यदा प्यार करते हैं वो कोई expert हो गया, तो अपने को बहुत ज़्यदा दुक हो रहा है उसके काणी stress हो रहा है तो इन सब condition में क्या रहता है, कई बार heart में इतना affect होता है कि heart की जो contraction power हो कम हो जाती है और उसको अपन stress induced cardiomyopathy भी भी बोलते है या broken heart syndrome बोलते है यानि इतनी stress रहती है कि heart का कुछ इसा काम करना बंद कर देता है वो proper काम नहीं कर पाता और जिसको अपन broken heart syndrome बोलते है तो उस condition में अपने को कई बार एकदम heart attack जैसा लगता है लेकिन जब अपन इंजियोग्राफियों गरे जांस करते हैं तो coronary में कुछ आतपला काता है नहीं coronary normal आती है क्योंकि उसमें कोई ऐसा अंदर दिक्कत नहीं है लेकिन वो इतनी stress के कारण जिसा इसपाजम हुआ या कुछ active TV से करना अपने को दड़ सालू हो गया और heart ने proper काम करना बंद कर दिया दूसरा point इसमें अपने बात करें है diet का तो अपने देखते हैं कि आजकल जो जो लोग हैं उनकी diet का कोई regular pattern नहीं है fix time नहीं है उनकी जिनकी में बहुत भागदोड रहती है और अपना खाने के लिए उनका fix या कुछ balance diet नहीं ले पाते हैं वो और जहां भी जोग करते हैं या कहीं जहां भी रहते हैं वहाँ पे कुछ fast food टाइप खा लिया कुछ कचोरी है समोशे का लिया या कभी कुछ पार्टी कर ली वहीं पे तो जो खाने में जो healthy diet दिनी जहे जिसे फल्परूट होगा रहा है या village diet अपना घर का खाना बोलते हैं वो अपन खानी पाते हैं या उसका timing set नहीं है कभी अपन late night में खा रहे हैं कभी सुबह भूके नास्ता भी नहीं कर पाते हैं तो पूरा diet का एक fix pattern नहीं है तीसरा point अपन बात करते हैं वो है drug तो drugs में अपन देखें कि विवाओं में कई बार drug की इस इलत लग जाती है और उनके घरवालों को पता भी नहीं चलता है तो इसमें जैसे alcohol एक common है लोग बहुत ज़्यादा alcohol लेने लग जाते हैं या फिर कुछ नस्री दवाए होता है जैसे cocaine है मेरी जोना है गांचा है बांग है ऐसी कुछ दवाएं हैं जो लोग खाने लग जाते हैं तो यह सब जो drugs रहती है इनका अपने हार्ट पे बहुत खराब असर पड़ता है यह सब drug करती है अपने सेंपेटिक एक्ट्यूटी को बढ़ाती है अपने हार्ट की सेंपेटिक एक्ट्यूटी बढ़ेगी तो एकदम से अपना blood pressure बढ़ेगा contraction बढ़ेगा हार्ट की जो नसे हैं वो सीकूर जाएंगी और जो पलेट लेट बोलते हैं जिनको वो एकदम से collect होने की tendency बढ़ जाती है तो वो सब अपने हार्ट की blood supply को कम कर देंगी और हार्ट में एकदम से arrhythmia होने लग जाते हैं तो कई बार patient उसमें sudden expire भी हो जाता है ऐसे खतना का अरिदमिया उसमें हो सकते हैं तो एक alcohol से related अपने बात करते हैं तो alcohol का जैसे हम कई बार weekend पे या Saturday को कुछ पार्टिय करते हैं ड्रीन करते हैं और पता चला कि सुबह वो आदमी अकस्पैर हो गया तो उसमें क्या हुआ तो उसको एक holiday heart syndrome बोलते हैं यानि जो alcohol लेते हैं उसको night में कई बार ऐसे अरिदमिया रहते हैं एटेल अरिदमिया या वेंटिकुल अरिदमिया रहते हैं और उस अरिदमिया के पेसेंट सेडनली डाई हो जाता है इसके अलावा जो चोता पॉइंट है वो अपने बात करते हैं तो inflammation यानि अपने सरीर में कहीं न कहीं inflammation रहता है तो भी अपने को heart की risk बढ़ जाती है तो ज़रूर नहीं है कई बार कि full place inflammation हो कुछ indolent inflammation यानि जो अपने सरीर में कुछ छुपावा inflammation रहता है उसके कारण अपने को क्या रहता है वह blood vessels में कुछ injury करता रहता है तो वहां पे जहां भी injury रहेंगी वहां पे प्लेलेट कलेक्ट होने लग जाएंगी वहां पे प्लाक बनने की जो समत्या वह बढ़ जाती है तो जो infection है वो उसको control करना अपना फिर दरूरी रहता है उसको पैचानना है तो उसके लिए अपन क्य बढ़ा उतनी जदा अपने को heart attack की risk करती है तो उसको पैचाना बहुत जरूरी है तो अपने उसको जानने के लिए यह नहीं हो कि अपने जैसे कहां सी है जुकाम है या कोई बुखार हो रहा उस टाइम में अपनो करवाएं क्योंकि उस टाइम तो बढ़ावा ही आना है तो अपने सरीर में जब एसे वाले कोई भी दिकर नहीं है अपने को बुखार नहीं है कोई infection नहीं है अपने नॉर्मल ही है और उस टाइम अपने हाई सी रेक्टिव प्रोटिन करवाते हैं और यदि वह बढ़ावा आता है इसका मसला अंदर inflammation चल रहा है जो कि अपने heart के प्रोटिंग टेंडेंशी रहती है कुछ लोगों में वह बहुत ज्यादा रहती है तो यह क्लोटिंग टेंडेंशी ज्यादा रहेगी तो शरीर में उनके थके जमने के चांस रहते हैं तो उस condition में भी patient को कई बार अचानक से जैसे को उनका कोई थका जम गिया और नस ब्लो सेकेंड लेवल के risk factor हैं जो इन population में पाये जाते हैं